एलो व्यूर्स हम कर रहे हैं तयारीक अक्षा नौवी गणित विशे की त्रेमासिक परिक्षा की और इसमें हमने ब्रिच कोर्स के पार्ट 1, 2 और 3 के विडियो बन चुके हैं पार्ट 4 में अध्याए एक के सारे important question कर ली हैं आज हम इस विडियो में अध्याए 2 आपका गणित विशे का त्रेमासिक एक्षा में आएगा उसकी त्यारी कर रहे हैं तो अध्याए 2.1 में कुछ प्रश्ण ऐसे हैं जो हम मोखिक रूप से ही कर सकते हैं और बहुत ही आसान है यह प्रश्ण आपके objective question में आ सकते हैं एक एक नंबर में तो इनको हम देख लेते हैं आप इनको देखते से ही आपको यह समाज में आ जाएंगे तो यहाँ पर प्रश्ण है निमनलिकित में से प्रतेक में एकस वर्ग का गुणांक लिखिए तो X वर्ग का गुणांक लिखना है, तो X वर्ग वाली जहांपे भी लिखा, यह जैसे पहले प्रश्ण में X वर्ग यहांपे है, तो इसका गुणांक मतलब इसके साथ गुणां में कौन सी संक्या है, तो यहां कुछ नहीं है, X के साथ यहां कोई संक्या नहीं, मतलब यहां एक है तो यहाँ पे एक सवर्ग का गुणांग है एक इसी प्रकार यहाँ पे भी एक सवर्ग है और इसके साथ भी कोई संख्या नहीं मतलब एक है लेकिन यह रिन का है तो यहाँ आ जाएगा रिन का एक उसी प्रकार यहाँ जो तीसरा प्रश्णय में इसमें एक सवर्ग के स जाएगा यहाँ पर 0, क्योंकि यहाँ X वर्गवाली संख्या ही ही नहीं, तो इस प्रकारे प्रश्ण है, बहुत आसान है, इसके बाद इसको भी देख लेंगे, निम्नलिकित भहुपदों में से प्रतिक भहुपद की घात लिखे, ठीके भहुपद की घात लिखना है, तो हम पता है कि भहुपद की घात वह घात होती, जो कि सबसे बड़ी हो, सबसे बड़ी जो घात होगी, वही भहुपद की घात होती, तो हम इनको करेंगे, तो हम आसानी से समझ जाएंगे, तो यहाँ पर देखो पहले प्रश्ण में, जो लिखा 5X की घात 3, धन 4X की घात 2, धन 7 तो यहाँ सबसे बड़ी घात कौन सी है, तो यहाँ पर जो घात 3 है, सबसे बड़ी है, तो इसकी घात है, बहुपद की घात हो जाएगी 3, इसी प्रकार यहाँ देखो 4X की घात 2, तो यहाँ सबसे बड़ी घात कौन सी है, 2 है, तो हम यहाँ लिख देंगे, सबसे बड़ी या बहुपत की घात यहां हो जाएगी दो अब यहां पे हैं पाँच टी रिन अंडरूट साथ तो यहां पे दो और तीन तो है ने लेकिन टी की घात कुछ नहीं मतलब एक है तो यहां पे बहुपत की घात हो जाएगी एक इसी प्रकार यहां पे 3 है लेकिन यहां पर तो जो घात है तो इसमें कोई भी चर राशी है ही नहीं X और Y या T कुछ भी नहीं है तो यहां पे भुपत की घात हो जाएगी 0 तो इस प्रकारे बहुत आसान प्रश्णत था इसके बाद अगला जो प्रश्ण है इसको भी देख लेंगे बताईए कि निमनलिकित भहुपदों में से कौन-कौन भहुपद रेखिक है कौन द्वी घाती और कौन त्री घाती तो समझ लो रेखिक भहुपद मतलब जो घात ए जिसमें सबसे बड़ी भहुपद की घात एक है वहर एक ही खुंगे जहां पे घात दो वाले पद है वहां पे द्वी घाती होका और जिसमें जिस भहुपद की घात तीन होगी वह त्री घाती होका तो यहां सबसे पहला एकस की घात दो धन एकस तो यहां एकस की घात दो है तो यहां बहुपत की घात कितनी है, दो है, तो यह द्वी घाती बहुपत है, इसी प्लकार अगला जो है, एक धन एकस, तो यहां पे केवल एकस है, तो बहुपत की घात क्या है, यहां पे एक है केवल, तो यहां रेखिक होगा, ठीके, एक घात है, तो यहां रेखिक होगा, इसके बाद है R की घात 2, तो यह घात 2 है, यहाँ पे 2 घाती पहुपत है, यहाँ पे 7 X की घात 3, तो यहाँ यहाँ जो है यह 3 घाती पहुपत का उधारण है. इसके बाद अगला प्रश्न है, X बराबर 1 पर P X बराबर 5 X की घात 2, रिण 3 X धन 7 का मान ग्यात कीजिए, तो इस प्रकार का कोई सा भी प्रश्न दे रखा हो, X का मान यहाँ दे रखा हो, तो जो भी X का मान दे रखा हो, X की इस्थान पर वो मान लिखके हम हल कर लेंगे, त इस यहाँ पर X बराबर 1 लिखा है, तो P X मतलब 1 लिखा है, यहाँ पर बराबर 5 X की घात 2, रिण 3 फिर X की इस्थान पर हम 1 लिख देंगे, धन 7, और इसे हल कर लेंगे, तो बराबर 5, एक की घात 2 मतलब 1 ही होता है, तो एक इसके साथ गुणा में आएगा, धन 3 में 1 का गुणा करा तो 3 धन 7 पराबर 5 में एक का गुणा 5 रिन 3 धन 7 तो इस प्रकार का जो पाजा है तो धन धन वाली को जोड़ लेना और रिन को अलग करके फिर घटा देना है तो यहाँ पर धन वाली 2 संख्या है तो यहाँ पर 7 और 5 बारा रिन 3 तो बारा में से 7 कम करेंगे तो बचेंगे नो तो यही इसका उत्तर है ठीके एक से बराबर एक के लिए पी एकस का मानिया पर आया है नो और यही हम इंसर लिख देंगे नो इसके बाद जो अगला प्रशन है अध्याई 2 का महत्पुर्ण वहे बहुपत 5 एकस रिन 4 एकस किका 2 धन 3 के मान ग्याद कीजिए तो मान ग्याद करने में हमें हमें मान दे रखे एकस बराबर 0 के एकस बराबर रिन 1 और एकस बराबर 2 तो हमने जैसे कि इसके पहले सवाल में देखा है एकस का मान जो दे रखा है वह मान हम यहाँ जहाँ जहाँ एकसे उसका मान डग देंगे और इसको हल कर लेंगे तो यह प्रश्ण आसानी से हो जाएगा जैसे हम यह लिखेंगे x बराबर 0 तो ऐसी इस्थति में जो भौपध है भौपध है हमारा 5 x रिन 4 x की खाद 2 धन 3 तो इसमें हम इसका मान रख देंगे तो 5 x बराबर 0 तो x की जिएके 0 रख दिया रिन 4 x की खाद 2 है यहाँ पे तो यहाँ पे 0 की खाद 2 हो जाएगी धन 3 अब यह 5 में 0 का गुणा हुआ तो 0 आ जाएगा रिन यहाँ पे 4 है 0 की खाद 2 का मान 0 ही होता धन 3 यहाँ पे बराबर हो जाएगा 0 रिन 4 का गुणा 0 में करा तो यह भी 0 हो गया और यह धन 3 तो 0 धन 0 रिन 0 यह हट गई इसका कोई मतलब नहीं है तो यहाँ पर आ जाएगा इंसर 3 धन 3 मतलब 3 होता तो x का मान यदि 0 रखा तो बहुपत का मान आ जाएगा 3 तो सबसे पहला इंसर हो जाएगा हमारा इंसर 0 के लिए बहुपत का मान है 3 अब हम अगला निकालेंगे x बराबर रिन 1 तो हमें लिखेंगे x बराबर रिन 1 तो यहाँ जो हमारा बहुपत है इसमें x के स्थान पर हम रिन 1 लिख देंगे तो यहां रिन 1 लिख देंगे यहां पर भी रिन 1 ठीक है तो यह 5 और x का मान रिन एक कर दिया रिन चार एक सकमान रिन एक की घा दो धन तीर यहां हुझाएगा पांच का रिन एक में गुणा करा तो रिन का पांच हो गया है रिन चार रिन एक का वर्गे मतलब रिन एक में रिन एक का गुणा तो रिन का रिन में गुणा हुआ तो धन हो जाएगा और एक का एक में गुणा करेंगे, तो एक आएगा, तो यहाँ माना आजाएगा, एक धन तीन, बराबर ये रिन वांच, चार का एक में गुणा करा, तो चार हो गया रिन का, धन तीन, अब एसी जब संख्या आती, तो रिन रिन वाली को हम जोड लेंगे, तो zhड़ लेंगे, तो यहाँ पे answer आगया रिण का 6 तो यदि x का मान रिण 1 है तो भुपत का मान हो जाएगा रिण 6 इसके बाद एक और है x का मान 2 रखे करना हमें यह x बराबर 2 तो x बराबर 2 करा मतलब हमें x की स्थान पर 2 मान रखना है तो यहाँ पर 5 और यहाँ पर हो जाएगा 2, रिन 4, X की खा 2, मतलब 2 की खा 2, और धन का 3 ही सही, तो यहाँ पर हो जाएगा 5 का 2 में गुणा करा, तो 5 दूना 10, रिन 4, 2 की खा 2, मतलब 2 का 2 में 2 बार गुणा, तो 2 दूनी 4 हो जाएगा, तो यहाँ 4 लिख देंगे, धन का 3, इसको और हल कर लेंगे, तो यहां हो जाएगा, 10, रिन 4 का 4 में गुणा करा, तो 4 चुख, 16, धन 3, अब धन धन वाली संख्याओं को जोड लेंगे, तो 10, और 3 हो गए, 13, रिन 16, तो 13 में से 16 घटाएंगे, तो 13 में से 16 नहीं घटेंगे, तो बहुपत का मान आजाएगा, रिन का 3, तो इस प्रकार के अधी प्रशन आते हैं, तो आप आसानी से कर सकते हो, X का मान जो भी दे रखाओ, वह X के इस्तान पर मान रखके, और उसको हल कर लेंगे, और इस तरह से हमारा उत्तर आजाएगा, बहुत आसान प्रशन होते हैं, आप आसानी से कर लोगे, और आपको पूरे अंकप राप्त होंगे, ये बाद अगला प्रशन है, P, X से बराबर 3, X दिन 2, भहुपत का शुन्यक ग्याद कीजी, तो किसी भी बहुपत का शुन्यक ग्यादी हमें ग्याद करना है, तो वह इसी विधी से करेंगे, और यहाँ प्रशन हम उधारण की तोर पर देख रहे हैं, महतवपूर्ण प्रशन भी है, शुन्यक ग्याद करने के प्रशन एक्जाम में आते ही हैं, तो इसको हल करेंगे, यहाँ पर पी एक्स ब्राबर तीन एक्स रिन दो, मतलब पी एक्स मतलब जीरो, क्योंकि हमें शुन्यक ग्याद करना है, बराबर तीन एक्स रिन दो, तो इसका मतलब है कि तीन एक्स रिन दो बराबर जीरो होना चाहिए, तो ही बहुपत का शुन्यक ज्यात कर पाएंगे मतलब इसका मान जीरो हो तो यहाँ पर लिख देंगे हम अब इसको हल कर रहे हैं जैसे तीन एकस बराबर रिन दो बराबर के उधर गया तो धन दो हो गया है एकस बराबर हो जाएगा दो बटा यह तीन गुणा में यह बटे में चले जाएगे तो एकस बराबर दो बटा तीन तो ऐसी इस्थती जब इस बहुपत का शुन्यक जीरो हम निकालेंगे तो एकस का मान होना चाहिए दो बटा तीन और यही इसका एंसर है इंसर आजाएगा 2 बटा 3 बहुत आसान प्रश्ण है इसके बाद अगला प्रश्ण है 3x की खाद 4, रिन 4x की खाद 3, रिन 3x, रिन 1 को x, रिन 1 से भाग दीजिए तो यह बहुपत वाला भाग है और यदि इसको हम कर लेंगे तो हम भाग करना सीख जाएंगे बहुत आसान है तो हम इसको करते हैं तो यहां हमें करना है 3x की खाद 4, रिन 4, एकस की खाद 3, रिन 3x, रिन 1 में हमें भाग लगाना है एकस रिन 1 का तो इस प्रकार के भुपत में जब भी भाग लगाते हैं तो हमें ध्यान रखना है कि यह जो आगे वाली संख्या है इसमें इसी संख्या का गुणा करेंगे जिससे कि यहाँ पर इस संख्या के बराबर माना आ जाए तो यहाँ X है जैसे इसमें हम किसका गुणा करेंगे कि यहाँ पर 3X की घाट 4 आ जाए तो यहाँ पे x की एक घात तो ही सही, तो गाते जूड जाएगी गुणा में, यह 3 और 4 घात हो जाएगी, तो 3 x की घात 4 हो जाएगा, तो यहाँ पे 3 x की घात 3 का घुणा करेंगे x में, तो यह हो जाएगा 3 x की घात 4, और इसका घुणा अब इस संख्या में भी होगा, तो धन, रिन, रिन, रिन हो गया, तीन का एक में गुणा करा, तो तीन, एकस की घात तीन, तो यहाँ पे, तीन, एकस की घात तीन, अब इसको, अब इनको जब घटाएंगे, तो बहुपद में इस प्रकार से होता कि, घटाते समय, जो नीचेवाली संख्या, ईनके चिन्न बदल जाते। तो धन की हिए तो यह रिन की हो जाएगी, ए रिन की हो जाएगी, अब धन रिन का अपस में कर जाएगा, अब देखो, यहां क्या बच्चा है, तो यहां पे चार में से तीन कम हुआ, तो एक बच्चा और X की घात 3, एक X की घात 3 बच्ची है, तो एक लिखने के आवशकता ही नहीं, हम यहाँ X की घात 3 लिख देंगे, और यहाँ पर चिन्ना आएगा बड़ी संख्या का, क्योंकि चार बड़ी संख्या थी, तो बड़ी संख्या का चिन्ना आएगा, तो रिन X की खात 3 बच्चा है यहां होका रिन 3x रिन 1 यह जो बच्चे उवे बाकिये पूरे यहां उतार लेंगे अब हमें यहां पर आगे क्या चाहिए हमें यहां x की खात 3 चाहिए तो हम x में किस संख्या का गुणा करेंगे कि हमें रिन x की खात चाहिए तो हम रिन का गुणा करें तो X की खाद 2 और 1 X की खाद 3 तो X की खाद 3 हो जाएगी तो हो जाएका रिन X की खाद 3 अब रिन X की खाद 2 का रिन 1 में भी गुणा होगा तो रिन का रिन में गुणा होगा तो धन और X की खाद 2 का एक में गुणा होगा तो X की खाद 2 ही रहेगी तो हमें यहां पे मिला है धन एकस की घाब दो, लेकिन एकस की घाब दो वाली तो कोई संख्या ही नहीं है, तो हम इस एकस की घाब दो को यहाँ अलग से भी लिख लेते हैं थोड़ा सा आगे, अब देखो इनकी चिन्न बदलेंगे, यह रिन का है तो यह धन का, यह धन का है तो रिन का हो जाएगा, य यहाँ पे हम सबसे पहले x की घाब 2 वाली संख्या लिख लेते क्योंकि फिर x वाली आजाएगी तो यह रिन का है तो रिन x की घाब 2 फिर यह रिन 3x बचा है और रिन 1 बचा ही है अब हम इसमें ऐसी की संख्या का गुणा करें कि हमें x की घाब 2 मिल जाए तो हम यहाँ पे हमें रिन चाहिए तो रिन x का गुणा करेंगे x में तो धन रिन रिन आजाएगा और x का x में गुणा करेंगे तो हो जाएगी x की घाब 2 अब इस रिन x का 1 में भी गुणा होगा रिन 1 में तो रिन रिन धन हो गया है और x का 1 में गुणा होगा तो x तो धन का x आएगा अब इनके चिन्न बदल देंगे तो ये रिन का है धन का है तो रिन का हो जाएगा अब यहाँ X की खाद दो और धन X की खाद दो आपस में कड गए अब यहाँ क्या बचा है देखो 3X और 1X 4X हो जाएंगे क्योंकि दोनों रिन के हैं रिन रिन आपस में जूड जाएंगे 3X और 1X 4X हो गएं रिन का 1 जो यहाँ बचा था अब हमें यहां क्या चाहिए, रिन 4 एकस चाहिए, तो आप एकस में किसका गुणा कर देंगे, यदि रिन 4 का गुणा कर देंगे, तो रिन 4 एकस हो जाएगा, तो रिन 4 का गुणा करा, तो रिन 4 एकस आए, अब इस रिन 4 का इस एक में भी गुणा होगा, तो रिन रिन धन हो रिन का 1 और रिन का 4 तो यह हो गए रिन के 5 और यह रिन के 5 बचा हमारा 6 फल तो इस प्रकार से भाग करना है बहुत आसान है आप इसको क्रम से करोगे तो आसानी से हो जाएगा और यह महत्पुर्ण प्रश्ण है भाग वाला एक्जाम में आ सकता है इसकी बाद जो अगला महत्पुर्ण प्रश्ण है भाउपद 12 X की का 2 रिनसात X धन 1 का गुणनخंड ग्याद कीजिए तो इसका गुणनखंड ग्याद करना है किसी भी संख्या का यह हम गुणनخंड ग्याद करेंगे भाउपद वाली का तो उसके लिए हमें पता है कि जो बी की खाद 2, रिन 7, धन 1 और बीच वाली संख्या हमारे पास है, रिन 7, एकस इसे दो भागों में बाटना है, कि यदि इन दोनों भागों का गुणा करें, तो हमें मिलना चाहिए 12X की खाद 2, गुणा 1, तो एक का गुणा करेंगे, तो यही संख्या रहीगे, तो गुणा करने पर हमें 12X की खाद 2 चाहिए, और उसको जोड़े या घटाएं, तो हमें चाहिए रिन का साथ, एकस मतलब बीच वाली संख्या, तो इसी दो संख्या कौन सी हो सकती है, कि जोडने पर तो साथ माना आ जाए, और गुणा करने पर तेरा आ जाए, तो इसी संख्या होती है, य यहां पर चिन भी सही आना चाहिए, क्योंकि गुणा करने पर हमें धन का चिन चाहिए, क्योंकि 12X धन के हैं, और जोड़िया घटाओ करने पर हमें रिन के साथ एकस चाहिए, तो रिन के साथ एकस कब आएंगे, जब रिन का 4X हो, रिन का 3X, तो रिन का 4 और रिन का 3 आपस रिन 3x धन 1, तो हमने रिन 7x को दो संख्यों में बाढ़ दिया है, रिन 4x और रिन 3x, अब इसको और हल करेंगे, तो यहाँ पर हम इन दोनों में से common ले लेंगे, तो यहाँ से ले सकते हम 4x, यहाँ से 4x common ले लेंगे, तो 4 तिया बारा होते हैं, यहाँ बचे, 3x रिन का 4x तो यहाँ आ गया, तो एक बचा है अब यहाँ, अब यहाँ देखो, यहाँ पर हम रिन 1 common ले लेंगे, क्योंकि हमें तो यहाँ कोस्टक में 3x रिन 1 चाहिए, तो यहाँ बचा धन का 3x, और धन रिन 1, तो इस प्रकार से दो पत प्राप्त होगा, अब इसको और कर देंगे तो 4x रिन 1, जो जो common लिये थे, वो यहाँ आ जाएगा, 4x रिन 1, और यह दोनों common में से यहाँ एक आ जाएगा, इन दोनों पतों में से एक पत आ जाता है, 3x रिन 1, तो यहाँ बचुपत का गुणन खंड़ हो गया, और यही इसका एंसर है, तो बहुत आसान प्रश्न है केवल बीच्वाली संख्याओ को दो संख्याओ में बाटना है, और ध्यान रखना है कि गुणा करने पर यह दोनों संख्याओ का गुणा और जोड़ करने पर बीच्वाली संख्या आनी चाहिए, उसके बाद हम common लेके उसको हल कर लेंगे, इसके बाद अगला प्रश्न है, सीधे गुणा किये, बिना निमनलिखित गुणनफल ग्याद कीजिए, तो सीधा गुणा नहीं करना और इसका गुणनफल ग्याद करना तो बहुत आसानी से हम कर लेंगे, तो इसको हल करेंगे, तो यहाँ पे 97 गुणा 103 लिखा है, तो 97 को हम और किस तरह से लिख सकते हैं, 97 मतलब होता, 100 में से अधी 3 घटा दे, तो 97 हो जाएगा, गुणा 103 को के से लिख सकते हैं, 100, धन, 3, 103 हो जाएगा, तो अब हमें यहाँ दो पत प्राप्त होगे, तो सबसे पहले हम जो आगे वाला है 100 है, इसका गुणा इन दोनों में करेंगे, और फिर रिन 3 का गुणा इ अब हम रिन 3 का गुणा इन दोनों में करेंगे, तो यह रिन 3 का गुणा इन दोनों में करेंगे, तो यह रिन 3 का गुणा इन दोनों में करेंगे, तो यह रिन 3 का गुणा इन दोनों में करेंगे, तो यह रिन 3 का गुणा इन दोनों में करेंगे, तो यह रिन 3 का गुणा 300 धन के और 300 रिन के तो डोनो आपस में कड़ जाएंगे, अब यहां बच्चा है 10,000-9, तो 10,000 मेंसे 9 घटा देंगे, तो हम यहीं पर अफ में घटा के भी देख लेंगे, तो यहां से उधार लेंगे, तो यहां से उधार लेंगे, तो यह 10 हो जागा, दस में से 9 गातों एक बच्चा यहाँ पे 9 बच्चेगा यहाँ 9 बच्चेगा और यहाँ भी 9 बच्चेगा तो 9999 आ गए हमारे पास और यही इसका एंसर है बिना हमने गुणनफल सीधा गुणा किये बिना ही इसको हल करा है और यहाँ इसका एंसर आएगा इस प्रकार हमने अध्याय 2 के भी महत्पुन प्रश्ण कर लिये हैं आपके एक्जाम के मान से तो इस प्रकार आप ब्रिच कोर्स अध्या 1 और अध्या 2 के संपुन त्यारी कर सकते हो वीडियो देखकर सारी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखी है और इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए चैनल को सबस्क्राइब किजिए